आप अपार्ड का नाम है इभनबटगा कौन है तो यह एक विदेशीयात्री है जिस पर एक अश्यास्पद कमिता लिखी गई है तो बिदेशी यात्री मतलती बिदेश से यात्रा करने के लिए आया हूँ, कोई इनसान होता है उसे हम क्या कहेंगे विदेशी यात्री कहेंगे तो शुरू करते हैं, प्याराम पुचो, पेंग नंबर बहतर इपने बतुता पहन के जूता निकल पड़े तुफान में थोड़ी हवा नाख में गुस गई थोड़ी गुस गई कान में तो इपने बतुता जो है उसे क्या पहना जूता पहना और तुफान में निकल पड़े तुफान चल रहा था और तुफान में निकल पड़े फिर क्या हुआ हवा जुसी थोड़ी उनके नाख में चली गी और फुड़ी कान में चली गी कभी नाख को कभी कान को मलते हिवन बतुका इसी पीच में निकल पड़ा उनके पैर का जूता तो कभी नाख को और कभी कान को की सुपान में जब निकले और उनके नाख और कान में हवा जब चली गी तो क्या कर रहे थे कभी नाख को मल रहे थे और कभी कान को मल रहे थे और यहीं नाग और काण को बलने के चक्र में क्या हुआ उनका पैर का जो जूता था वो निकल गया उड़ते उड़ते जूता उनका जा पहुँचा जापान में इपने बत भुटब खड़े रहे गए मोची की दुटान में और इबन बतुता जो है इबन बतुता कहां पहुँच गया जापान पहुँच गया और इबन बतुता कहां खड़े रगए मोची की उतान में खड़े रह गए तो यह एक इबन बतुता पर आधारी थी है, हास्चे कमीता कमीद्वारा लिखी गई थी कि इस कमीता में कमी ने क्या पताया है कि इबन बतुता जो एक उदेशी आत्री है वो तुफाण में निकर पड़े और तुफाण में निकर पड़े फिल्पा झावा जब हवा उटके नाक और कान अखान में जऑरी तो अपने नाक और कान को मले लेखे और दैसे नाक और कान को मले लेखी